I was angry before, but I circled the drain in my mind. I can't find.
Hello guys welcome back to the channel. तो आज के इस वीडियो में हम लोग Gaming Laptop के बारे में बात करने वाले हैं। तो जैसे कि आपको पता है टाइटल और थंबनेल में मैंने लिखा हुआ है कि फिफ्टी टू सिक्सटी थाउजेंड वाला Gaming Laptop मैं आपको रिकमेंड करने वाला हूँ। आपको पहले ही बताना चाहता हूँ कि सबसे बेस्ट ऑप्शन अगर आपको गेमिंग करना है तो डेस्कटॉप ही होता है, पर आज का कंडीशन आपको पता है कि आपको एक ग्राफिक कार्ड का ही प्राइस जो है वो काफ़ी ज़्यादा देना पड़ रहा है। जैसे कि अगर सिक्सटीन सिक्सटी सुपर वो एक्सटिंक्ट हो गया है, मतलब मार्केट में मिल ही नहीं रहा है, वो एक्सटिंक्ट पुराने होता है ना, मतलब डायनासोर जैसे होता है वैसे वो हो गया है, ठीक है। अगर कुछ मिलता भी है, कोई सेकेंड हैंड बेच रहा है तो ही आपको मिलेगा, नहीं तो नहीं मिलेगा। और अगर नया भी लेना जाओगे तो वो डबल से भी ज़्यादा प्राइस में बिक रहा है, मतलब बीस हज़ार का आपको चालीस, फोर्टी, फोर्टी फाइव थाउजेंड के आसपास मिल रहा है। तो मतलब आप गेमिंग जो है वो ग्राफिक कार्ड नहीं है, इसकी वजह से कर ही नहीं सकते, मतलब पीसी बिल्ड कर ही नहीं पाओगे, पार्ट्स लेके क्या करोगे। ऑल्सो जो बहुत सारे रिटेलर्स है वो इंडिविजुअल ग्राफिक कार्ड तो बेच ही नहीं रहे, वो लोग क्या बोल रहे हैं, पूरा पीसी बिल्ड करके लो तो आपको ये जो प्रोडक्ट है मिलेगा, मतलब ग्राफिक कार्ड मिलेगा। वैसे मतलब उसके अंदर वो अपना मार्जिन जो है निकालने की कोशिश कर रहे हैं। तो इसकी वजह से क्या हो रहा है कि लैपटॉप जो है वो काफ़ी डिमांड में है और लैपटॉप जो है वो एक बेटर चॉइस बनता है अगर आप गेमिंग करना चाहते हो। तो यहाँ पे मैं फिफ्टी टू सिक्सटी थाउजेंड वाला एक वीडियो बना रहा हूँ। आगे भी मैं और भी लिस्ट जो है बनाया हुआ है, जैसे सेवेंटी टू एटी, एटी के ऊपर और वन लाख के ऊपर भी मैंने लिस्ट बनाया हुआ है। तो वो सारी जो चीज़ें हैं वो मैं लिस्ट अपने social media handles, Telegram, Twitter, Facebook सब जगह डाल दूंगा, ठीक है। हालांकि मैंने ये फिफ्टी टू सिक्सटी थाउजेंड वाला लिस्ट भी पहले ही डाल दिया है, मतलब वीडियो शूट करने से पहले। तो अगर आपने वहाँ पे मेरे को फॉलो नहीं किया हुआ है तो फॉलो कर लेना, ये यूट्यूब के कम्युनिटी पोस्ट में भी डाला हुआ है, तो ज़रूर आप चेकआउट कर लेना। तो वहाँ पे आपको सारा जो लिस्ट है मिल जाएगा। हालांकि Gaming Laptop नहीं, बहुत सारे अलग अलग चीज़ों के बारे में भी मैं अभी आने वाले समय में जो लिंक्स है वो शेयर करते रहूँगा, बेस्ट डील जो है शेयर करते रहूँगा। मतलब एक कैटेगरी का नहीं, मतलब उसमें मॉनिटर्स हो सकते हैं, हेडफोन्स होते हैं, टी डब्ल्यू एस हो सकते हैं, फूड कैटेगरी, फैशन कैटेगरी, बहुत सारे चीज़ों के बारे में लिंक जो है वो मैं शेयर करते रहूँगा। तो सब जगह मेरे को फॉलो कर लेना, Twitter, Telegram, Facebook, community post, ठीक है। कम्युनिटी पोस्ट में मैं इलेक्ट्रॉनिक्स के डील्स डालूंगा क्योंकि ये चैनल इलेक्ट्रॉनिक्स का है। बाकी जो फेसबुक, ट्विटर और टेलीग्राम है वहाँ पे बहुत अलग अलग टाइप के लिंक्स है वो शेयर करूँगा, जो भी बेस्ट डील्स रहेंगे ये सेल डेज में। ऑल्सो जब सेल नहीं रहता है तभी भी बेस्ट डील्स जो है मैं डालते रहता हूँ, डेली पोस्ट करते रहता हूँ। तो वहाँ पे सब्सक्राइब करके रख देना, जहाँ पे फॉलो करना है वो वहाँ पे फॉलो करके रख देना, ताकि आप कोई भी डील जो है वो मिस नहीं कर पाओगे। ऑल्सो ये सेल डेज में तो स्पेशली फॉलो करना, ताकि सबसे बेस्ट डील जो है वो वहाँ पे मैं डालते रहता हूँ। तो चलिए ज़्यादा समय नहीं गंवाते और फटाफट से मैं आपको कुछ लैपटॉप जो है वो सजेस्ट करता हूँ। हालांकि ये जो लैपटॉप मैं सजेस्ट करूँगा ये फिक्स लिस्ट नहीं है। इसके अलावा अगर आपको कोई बेटर प्रोडक्ट मिलता है, क्योंकि क्या होता है लैपटॉप में जनरली या तो वो आउट ऑफ स्टॉक हो जाता है या फिर जो स्पेसिफिकेशन मैंने बताया वो स्पेसिफिकेशन का लैपटॉप मिलता नहीं है। और हो सकता है जो प्राइस मैंने आपको अभी बताया हुआ है वो आपको कम प्राइस में मिले या फिर ज़्यादा प्राइस में भी मिले, ठीक है। वो डिपेंड करता है तब स्टॉक अवेलेबिलिटी क्या है, उसका डिमांड क्या है, उसके हिसाब से जो है प्राइस फ्लक्चुएट हो रहा है। जैसे कि आपको पता है कि अभी डिमांड ज़्यादा होने की वजह से ये जो सेगमेंट है वो थोड़ा सा हॉट रन कर रहा है। हॉट रन कर रहा है मतलब थोड़ा सा लोगों के नज़र में, तो लोग कुछ भी प्राइसेस लगा रहे हैं, तो कभी प्राइसेस कम रहता है कभी ज़्यादा रहता है। तो जब प्राइस कम रहेगा तब आप उसको ग्रैब कर लेना। तो हो सकता है अगर अभी मैंने जो प्राइस बताया वो प्राइस ज़्यादा हो और थोड़े टाइम के बाद कम हो, तो आप बोलोगे आपने तो ये मेरे को सजेस्ट किया, इससे तो बेटर ऑप्शन ये अभी मिल रहा है तीन चार दिन के बाद में, एक वीक के बाद में, एक महीने के बाद में, ठीक है। तो उस पर मेरे को ब्लेम मत करना। मैंने क्या किया हुआ है वो आपको मैं बता देता हूँ। मैंने एक कैटेगरी बनाई हुई है, जैसे fifty thousand to sixty thousand, फिर सिक्सटी थाउजेंड, सेवेंटी थाउजेंड, ऐसे मैंने कैटेगरीज बनाए। उसमें मैंने थोड़े से लैपटॉप शॉर्ट लिस्ट किए हुए हैं। आप क्या करना, वो लैपटॉप पे क्लिक करके जो भी पसंद आता है वो ओपन कर लेना, देख लेना सेम प्राइस मिल रहा है क्या। ऑल्सो जो कार्ड्स पे ऑफर्स है वो भी देख लेना, जिसमें आपको सबसे बेस्ट प्राइस मिल रहा है ना वो वहाँ से बाय कर लेना। जैसे अगर आप सेम प्रोडक्ट्स अमेजोन पे देखते हो या फ्लिपकार्ट पे देखते हो और दोनों का प्राइस कंपेयर कर लेना, कहाँ पे ज़्यादा आपको डिस्काउंट मिल रहा है, कौन सा कार्ड आपके पास है, एक्सेस का है, एच डी एफ सी का है, आई सी आई सी आई का है, जो कार्ड है उस पर क्या डिस्काउंट्स आपको मिल रहा है, ई एम आई पे क्या डिस्काउंट मिल रहा है, अगर एक्सचेंज ऑफर है तो उसमें क्या मिल रहा है, वो सारा चीज़ आप चेक कर लेना, उसके बाद में बाय कर लेना। ये लिस्ट सिर्फ इंडिकेटिव लिस्ट है, यहाँ से आपको एक आइडिया आ जाएगा कि कौन से लैपटॉप को कंसिडर करना चाहिए। तो चलिए फटाफट से डेस्कटॉप के ऊपर आपको एक एक लैपटॉप में दिखा देता हूँ। तो सबसे पहले वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ कि मैंने ये वीडियो जो है वो दो पार्ट्स में डिवाइड कर दिया है। एक में सिक्स कोर ट्वेल्व Threads वाला जो लैपटॉप है वो लिया हुआ है, मतलब वो प्रोसेसर्स लिए हुए हैं, और दूसरा जो है वो मैंने फोर कोर एट Threads वाला लैपटॉप लिया हुआ है। तो फोर कोर एट थ्रेड में दो ही लैपटॉप से मैं आपको बताना चाहता हूँ, जो कि है आसूस की तरफ से Asus TUF gaming F fifteen twenty twenty वाला एडिशन है। इसमें आपको जो ग्राफिक कार्ड मिल रहा है वो सिक्सटीन फिफ्टी फोर जी बी वाला मिल रहा है, और इसमें आपको आई फाइव का टेन थ्री हंड्रेड एच मिल रहा है। ये processor four core eight thread का है, तो अगर आप एकदम हैवी एडिटिंग नहीं करते हो तो आपके लिए काम कर जाएगा, या फिर आप थोड़ा सा लाइट वेट गेमिंग करते हो जैसे कि वैलोरेंट, सी एस गो वगैरह खेलते हो, जी टी ए भी इसके अंदर चल जाएगा आसानी से, तो इसके लिए ये आपके लिए बेस्ट होने वाला है। और अभी इसका प्राइस आप देख सकते हो, मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में इसमें Regular प्राइस और करंट प्राइस डाल दूंगा। उसके बाद में जो बैंक ऑफर है वो आप खुद से लगा लेना, आपके पास जो भी कार्ड है वो, और जो भी बेस्ट प्राइस आपको मिल रहा है वो आप चेकआउट कर लेना। तो जो भी लिस्ट बताऊंगा उसमें आपको बेस्ट जो भी लगता है ये कैटेगरी में वो आप बाय कर लेना। ऑल्सो आपको बताना चाहता हूँ, अब अगर आप ये जैसे मैंने लिंक ओपन किया है तो आप जब स्क्रॉल करोगे तो आपको दूसरे भी रिकमेंडेशन होंगे, ठीक है। तो अगर आपको ये रिकमेंडेशन में बेस्ट मिलता है स्पेसिफिकेशन और बेस्ट प्राइस तो आप उनमें से भी ले सकते हो। और ये मैंने एक आपके लिए आसान काम करने के लिए बताया हुआ है। नेक्स्ट जो मैंने फोर कोर एट Threads में शॉर्टलिस्ट किया हुआ है, वो है Lenovo Ideapad Gaming 3। ये Intel i five tenth generation के साथ आता है, ये भी टेन थ्री हंड्रेड एच के साथ आपको मिलेगा। इसका प्राइस भी आप देख सकते हो। तो ये दोनों लैपटॉप जो है वो लाइट वेट गेमिंग और एकदम लाइट एडिटिंग के लिए होता है। अगर आपको एडिटिंग के लिए लैपटॉप चाहिए तो आप सिक्स कोर मिनिमम जो है वो दिमाग में रखना, सिक्स कोर ट्वेल्व थ्रेड होना ही चाहिए, तो आपका अच्छा खासा एडिटिंग हो जाएगा। हालांकि अगर फोर कोर भी रहता है तो भी हो जाता है, टेन एटी पी एडिटिंग हो जाता है, पर उसमें थोड़ा सा आपको रेंडरिंग में टाइम लगेगा as compare to six core twelve threads. क्योंकि मेरे पास पर्सनली सिक्स कोर ट्वेल्व Threads का Ryzen five thirty six hundred है, तो मेरे को पता है कि इसका एडिटिंग का रेंडरिंग स्पीड क्या है कंपेयर टू मेरे पास थर्टी फोर हंड्रेड जी भी है। आपको मैंने बताया था कि मेरे फ्रेंड का पीसी मैंने बिल्ड किया हुआ है, उसका भी इनडेप्थ रिव्यू आने वाला है, तो उसका कंपैरिजन में अगर थर्टी सिक्स हंड्रेड देखोगे तो रेंडरिंग स्पीड थर्टी सिक्स हंड्रेड का ज़्यादा है कंपेयर टू थर्टी फोर हंड्रेड जी। तो वो कोर का डिफरेंस है। अगर कोर आपके कम रहेंगे, फोर कोर का प्रोसेसर रहेगा तो रेंडरिंग में टाइम लगेगा। हालांकि आप फोर के वगैरह एडिटिंग का सोचना मत ये कोर्स पे। अगर आपको मतलब एडिटिंग तो आप कर लोगे फोर के वाला, पर उसमें आपको अटक अटक के चलेगा और रेंडरिंग में भी टाइम लगेगा। तो अगर आप टेन एटी पी एडिटिंग करना चाहते हो या फिर उससे भी कम रेजोल्यूशन का एडिटिंग करना चाहते हो और ज़्यादा कुछ बड़े सॉफ्टवेयर प्रीमियर प्रो वगैरह फोटोशॉप्स वगैरह नहीं यूज़ करना चाहते हो, तो आप डेफिनेटली ये वाले दो लैपटॉप्स कंसिडर कर सकते हो, लेनोवो का आइडिया पैड गेमिंग थ्री और Asus का गेमिंग एफ फिफ्टीन। और अगर आपको थोड़ा सा इसके ऊपर का अगर एडिटिंग चाहिए या गेमिंग चाहिए तो आप जो है ये वाले जो लैपटॉप्स अभी कंसिडर कर सकते हो, जो कि आपको मैं अभी सजेस्ट करता हूँ। सबसे पहले उसमें है MSI का Bravo fifteen Ryzen five forty six hundred H के साथ आता है। ये सिक्स कोर ट्वेल्व Threads के साथ प्रोसेसर आता है, इसमें विंडोज़ टेन वगैरह सारा चीज़ आपको मिल रहा है। हालांकि इसके अंदर जो आपको ग्राफिक कार्ड मिल रहा है वो AMD का मिल रहा है आर एक्स फिफ्टी फाइव हंड्रेड। तो अगर आप एनवीडिया के फीचर्स चाहते हो जैसे उनका आर टी एक्स वॉइस वगैरह, तो वो आपको जो है जी टी एक्स के ग्राफिक कार्ड में भी मिलता है। जैसे मेरे पास सिक्सटीन सिक्सटी सुपर है तो मेरे पास आर टी एक्स वॉइस है, इसके वजह से मैं और भी मेरे जो माइक को है ट्यूनिंग कर सकता हूँ। तो अगर आपको वो चीज़ चाहिए तो आप ये लैपटॉप मत कंसिडर करना, क्योंकि इसके अंदर AMD का ग्राफिक कार्ड है तो आपको आर टी एक्स वॉइस का सपोर्ट इसमें नहीं मिलेगा। अगर इसकी डिस्प्ले की बात करें तो आपको फिफ्टीन इंच का डिस्प्ले मिल रहा है और सिक्सटी हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट है। तो रिफ्रेश रेट के बारे में भी यहाँ पे लिखा हुआ है, ये देखो ऐसे रिफ्रेश रेट भी चेक कर लेना। अभी मेरे को मेरे पिन पे जो है नॉट अवेलेबल दिखा रहा है, अगर आपके पिन पे अवेलेबल है तो आप इसको बाय कर सकते हो। ये भी काफ़ी अच्छे प्राइस में मिल रहा है फिफ्टी फोर नाइन नाइन्टी। जैसे मैंने आपको बताया कि मैं यहाँ पे जो लैपटॉप बता रहा हूँ वो फिफ्टी टू सिक्सटी थाउजेंड में है, तो उसके अंदर आपको ये मिल रहा है। नेक्स्ट जो है वो लेनोवो का IdeaPad Ryzen five forty six hundred H के साथ आता है। इसमें आपको सिक्सटीन फिफ्टी का ग्राफिक कार्ड मिल रहा है। इसमें जैसे आपको एनवीडिया का नहीं मिल रहा था, AMD का ग्राफिक कार्ड मिल रहा था, यहाँ पे आपको एनवीडिया का मिल रहा है, तो आपको आर टी एक्स वॉइस वगैरह का सपोर्ट मिलेगा, तो ये भी आप कंसिडर कर सकते हो। इसमें आपको टेन एटी पी की एडिटिंग और ठीक ठाक गेमिंग भी आप कर पाओगे। इसकी रिफ्रेश रेट की बात करें स्क्रीन की तो सिक्सटी हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट मिल रहा है, फिफ्टीन पॉइंट इंच का डिस्प्ले दिया हुआ है। नेक्स्ट जो लैपटॉप शॉर्ट लिस्ट किया हुआ वो एमएसआई की तरफ से है। ऑल्सो और एक चीज़ बताना चाहता हूँ, ये जो लैपटॉप्स मैं बता रहा हूँ और कंपनीज बता रहा हूँ, उसके आपके एरिया में उसके सर्विसेज देख लेना, आफ्टर सेल सर्विस वगैरह क्या है। हाँ, पर ये चीज़ होता है कि कभी-कभी सेम ब्रांड के साथ किसी का अच्छा एक्सपीरियंस होता है, किसी का बुरा होता है, और लोकेशन टू लोकेशन भी डिपेंड करता है, service centre to service centre भी डिपेंड करता है, तो वो आप चेक कर लेना, उसके हिसाब से आप सिलेक्ट कर लेना। तो ये जो है ये नेक्स्ट है। अगर आप एएमडी पसंद नहीं करते, इंटेल पसंद करते तो इंटेल का आप टेन फाइव हंड्रेड एच वाला ये ले सकते हो। एमएसआई का जी एफ सेवेंटी फाइव थिन, ये आपको सिक्सटी टू नाइन नाइन्टी का मिल रहा है, पर डेफिनेटली आपको बैंक ऑफर्स वगैरह मिलेंगे तो और भी डिस्काउंट प्राइस में आपको मिलेगा। ग्राफिक कार्ड की बात करें तो ये भी आपको सिक्सटीन फिफ्टी के साथ आएगा, जो कि एक फोर जी बी का ग्राफिक कार्ड है। तो इसमें भी आप देख सकते हो, इसमें आपको हालांकि रिफ्रेश रेट ज़्यादा मिल रहा है, वन फोर्टी फोर हर्ट्ज़ का मिल रहा है। दोनों लैपटॉप प्रीवियसली बताया वो उसमें सिक्सटी हर्ट्ज़ का था, तो वो देख लेना आपका क्या प्रायोरिटी है। हालांकि इतना ज़्यादा फर्क नहीं पड़ता है, सिक्सटी टू वन ट्वेंटी हर्ट्ज़ भी अगर आपका रिफ्रेश रेट रहेगा डिस्प्ले का तो भी आपका काम अच्छा खासा होने वाला है, गेमिंग में आपको मज़ा आएगा। ऑल्सो अगर आप वीडियो एडिटिंग करते हैं तो उसमें भी आपको मज़ा आने वाला है। अभी आपको नेक्स्ट लैपटॉप एचपी की तरफ से बता रहा हूँ। बहुत लोगों को ऐसे रहता है कि मेरे को एचपी का ही चाहिए, बाकी दूसरे ब्रांड्स का नहीं चाहिए, तो एचपी में भी आपके पास है फोर्टी सिक्स हंड्रेड एच के साथ ये आता है। ये एएमडी का ही प्रोसेसर है, सिक्सटीन फिफ्टी ग्राफिक कार्ड के साथ आता है फोर जी बी वाला। ये फिफ्टीन पॉइंट सिक्स इंच का इसका भी डिस्प्ले होने वाला है। इसमें भी आपको सिक्सटी हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट मिल रहा है, तो वन फोर्टी फोर हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट नहीं है। फिर नेक्स्ट मैंने एसर के लैपटॉप किए हुए एसर एस्पायर सेवन। तो ये वेबसाइट का मैं बता रहा हूँ क्योंकि कभी-कभी वेबसाइट पे कम प्राइस में मिलता है और यहाँ पे जो है महंगा मिलता है, पर यहाँ पे अभी सस्ता मिल रहा है फिफ्टी सिक्स नाइन नाइन्टी का। तो ये दोनों जो लैपटॉप्स है वो सेम है, Acer Aspire seven Ryzen five fifty five hundred U के साथ मिल रहा है। अभी आप पूछोगे फोर्टी सिक्स हंड्रेड और फिफ्टी फाइव हंड्रेड में क्या डिफरेंस है, तो फिफ्टी फाइव हंड्रेड जो है लेटेस्ट प्रोसेसर है, तो अगर आप थोड़ा सा एक्स्ट्रा स्पेंड कर सकते हो, मतलब फिफ्टी फोर के ऊपर अगर जा सकते हो तो आप इसको बाय कर सकते हो। हालांकि इसमें भी आपको हज़ार दो हज़ार का डिस्काउंट मिल सकता है, जैसे मैंने बताया बैंक ऑफर से आप लगा के देखना तो आपको ये fifty four fifty five thousand का मिल जाएगा। इसमें भी आपको सिक्सटीन फिफ्टी का जो है ग्राफिक कार्ड मिल रहा है, ये भी आपको ठीक ठाक परफॉर्मेंस देगा। इसकी स्क्रीन रिफ्रेश रेट की बात करें तो ये भी सिक्सटी हर्ट्ज रिफ्रेश रेट के साथ आता है। बाकी दो जो स्टार्टिंग में आपको मैंने लैपटॉप्स बताए जो कि फोर कोर एट Threads के साथ आता है, उसमें भी आपको रिफ्रेश रेट की बात करें तो दोनों में आपको सिक्सटी हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट मिलने वाला है। तो होप करता हूँ आज का वीडियो जो है वो आपको पसंद आया होगा। बाकी का जो लिस्ट है मतलब sixty to seventy, seventy to eighty and eighty thousand plus जो भी है वो मैं मेरे सारे सोशल मीडिया हैंडल्स और कम्युनिटी पोस्ट में डाल दूंगा, क्योंकि वीडियो बना के एडिट करके शूट करके डालने में टाइम लगेगा। फिर अगर ऑफर्स चले गए या स्टॉक आउट हो गया तो आपके लिए भी प्रॉब्लम हो जाएगा, तो वहाँ पे मेरे को फॉलो कर लेना, वहाँ पे लिंक सारे मिल जाएंगे, आप डेफिनेटली वो चेकआउट कर सकते हैं। ऑल्सो अगर आप ये चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलना, बेल आइकन दबा के ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर देना ताकि ऐसे टाइप के जो भी कंटेंट आएगा वो आप बिल्कुल भी मिस नहीं कर पाओगे। ऑल्सो अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो लाइक कर देना, नहीं पसंद आए तो डिसलाइक कर देना। ऑल्सो लाइक एम भी रखा हुआ है, हंड्रेड लाइक्स का एम है ये वीडियो का। अगर आपको वीडियोस पसंद आते हैं तो लाइक करना बिल्कुल भी मत भूलना, लाइक एम भी कंप्लीट हो जाएगा। तो चलिए आज के इस वीडियो में इतना ही, बाकी मैं मिलूंगा आपको अगले और एक्साइटिंग वीडियोस में, तब तक के लिए साइनिंग ऑफ।